हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। सीबीएसई के चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव एमसीक्यूज हैं जो इस बुक के अंदर गिवन है गुरुकुल की, इसके हम एमसीक्यूज कर रहे हैं। फर्स्ट चैप्टर के हमने थर्टी की थर्टी के नियर अबाउट एमसीक्यू कर चुके हैं। अभी मैथमेटिक्स का जो सेकंड चैप्टर है उसके एमसीक्यू हम यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, अगर आप इस बुक को बाय करना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अमेजोन, फ्लिपकार्ट वगैरह से या इनकी वेबसाइट से जाके भी आप इसको बाय कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सारे के सारे क्वेश्चंस अवेलेबल हैं सभी सब्जेक्ट्स के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर नंबर सेकंड। तो सेकंड जो चैप्टर है हमारा Polynomial से है, इसके एमसीक्यू देखेंगे। एमसीक्यू ना देखने में इजी लगते हैं, बट जब उनको सोल्व आउट करते हो ना तो अब बड़ी कंफ्यूजन होती है कि उसमें ऑप्शन कौन सा चूज करें। ठीक है, तो जितनी प्रैक्टिस कर सको उतनी एमसीक्यू क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। If x equal to this then the required polynomial is. हमें क्या दे रखा है, ये फैक्टर दे रखा है, हमने चेक करना है कि ये फैक्टर इनमें से कौन सी Polynomial का है। तो कैसे करेंगे, ये देखो फैक्टर कैसे निकलता है हमारा, सिंपली आप माइंड में लेके आओ। क्या होता है, b plus minus under root b square minus four a c upon में टू ए, ये माइनस भी होता है, इस तरीके से होता है। इसको कंपेयर कर लो, देखो यहां पे कंपेयर करेंगे, b की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी माइनस एट, ए की वैल्यू की कंपेरिजन करेंगे तो a is equal to क्या हो जाएगा हमारा थ्री, और c की वैल्यू की अगर हम बात करेंगे यहां पे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, c is equal to हो जाएगा टू। कंपेयर कर लिया इसको और इसको, बस अब अपनी इक्वेशन बना देनी है हमें। क्या होती है हमारी equation, a x square plus b x plus c. Put कर दो इसमें, a की value three, three x square, b की value minus eight, minus eight x, c की वैल्यू टू प्लस टू। चेक कर लो कौन सा ऑप्शन है, A option is the correct answer. Clear, समझ में आ गया किस तरीके से करना है, तो ए आंसर हो गया हमारा। सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या है, find the coefficient of x की power zero in x square plus three x plus two equal to zero. अब इसके अंदर आपको क्या x की पावर जीरो कहीं नजर आ रहा है? नहीं, ये एक्स स्क्वायर है। देखो इक्वेशन क्या है, x square plus three x plus two. इसके अंदर ये तो x की पावर टू है, ये x की पावर वन है। यहां पे देखो, यहां पे कोई भी x का कोफिशिएंट नहीं है, तो ये x की पावर जीरो है। किसी की भी पावर जीरो क्या होती है, वन। तो इसका कोफिशिएंट देख लो कितना है, टू। तो टू ऑप्शन देखो कौन सा है हमारा, C. C is the correct answer. Clearly समझ में आ गया क्वेश्चन नंबर टू भी। नेक्स्ट देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है। थर्ड क्वेश्चन क्या है, in which conditions will the polynomial a x square plus b x plus c equal to zero be a quadratic equation. कौन सी ऐसी कंडीशंस होगी कि जब हम a x square plus b x plus c को हम क्या कह सकते हैं, quadratic equation. A x square plus b x plus c.
इस इक्वेशन को अगर मुझे क्वाड्रेटिक कहना है ना तो x की जो हाईएस्ट पावर है टू होनी जरूरी है। इसका मतलब a हमारा कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, बाकी कुछ भी जीरो हो जाए तो a जो है never be equal to zero. ये अगर जीरो हो गया तो जीरो से इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जीरो हो गया, तो इक्वेशन क्या बची, बी एक्स प्लस सी। ये तो लीनियर इक्वेशन बच जाएगी, क्वाड्रेटिक तो रहेगी नहीं। तो a जो है हमारा कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, बाकी b और c बेशक से जीरो हो जाए, ठीक है। तो a not equal to zero, तो हमारा ऑप्शन ए क्या हो जाएगा थर्ड का करेक्ट। क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर क्या है। फोर के अंदर हमें दे रखा है for which value of p will the equation not be a quadratic equation. P की कौन सी वैल्यू के लिए ये इक्वेशन क्वाड्रेटिक नहीं होगी। ये चीज ध्यान रखना, जब आप एमसीक्यू करोगे ना उसमें ये नॉट वर्ड है ना, ये बड़ा खतरनाक होता है। बच्चे यहीं पे गड़बड़ करते हैं, क्वेश्चन पढ़ा सिंपली और ये सोचेंगे बस यहां पे p की वैल्यू निकालना है, p square minus one equal to zero, p is equal to one आ गया, आंसर आ गया। ऐसे नहीं करना है, ध्यान से स्टेटमेंट को पढ़ना है। एमसीक्यू में स्टेटमेंट ही मेन चीज होती है। यहां पे देखो हमें इसको क्वाड्रेटिक नहीं रहने देना, क्वाड्रेटिक नहीं रहने देना तो इसको मतलब इसका इसको जीरो कर देना है। तो यहां पे क्या हो जाएगा हमारा फोर्थ क्वेश्चन के अंदर पी स्क्वायर माइनस वन जो है ये अगर हमारा जीरो हो जाए तो हमारी ये इक्वेशन क्वाड्रेटिक नहीं रहेगी। तो p square minus one equal to zero, तो यहां से p की वैल्यू निकाल लो, p square is equal to क्या हो जाएगा वन, और p is equal to क्या आ जाएगा, स्क्वायर उस तरफ जाएगा तो रूट वन प्लस माइनस, तो p की वैल्यू क्या होगी प्लस का वन भी और माइनस वन भी। किसी का भी रूट निकालते हैं पॉजिटिव नेगेटिव दोनों वैल्यू पॉसिबल होती हैं। तो यहां पे देखते हैं हम p इक्वल टू वन भी दे रखा है, p equal to minus one भी दे रखा है, बट सी ऑप्शन देखो क्या है, बोथ फर्स्ट एंड सेकंड भी है, तो हमारा C option is the correct. Clear. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के अंदर write the zeros of the polynomial. Factor पूछ ले, जीरोज पूछ ले, रूट्स पूछ ले, उनका सबका मतलब सेम ही होता है। तो यहां पे हमें क्या करना है, x square minus x minus six के फैक्टर निकालने हैं। मतलब ऐसे फैक्टर देखो कि जिसकी मल्टीप्लाई करें तो माइनस सिक्स आए, एड सब्ट्रैक्ट करें तो माइनस वन आए। तो क्या होते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस का three x plus two x minus six. देखो इन दोनों में से कॉमन क्या आ गया, एक्स कॉमन, अंदर क्या बच गया एक्स माइनस थ्री। यहां से कॉमन क्या आ गया हमारा प्लस का टू कॉमन, अंदर क्या बच गया एक्स माइनस थ्री। तो एक तो फैक्टर आ गया एक्स माइनस थ्री, एक फैक्टर आ गया हमारा एक्स प्लस टू। क्लियर। इनको जीरो के इक्वल पुट करेंगे तो x minus three equal to zero और x plus two equal to zero. तो एक तो x इक्वल टू हमारा आ गया थ्री और एक x is equal to क्या आ गया हमारा माइनस टू। ये दोनों चेक कर लेंगे, थ्री और माइनस टू कौन से में है, ये रहा डी ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट।
क्लियर क्वेश्चन नंबर फिफ्थ भी। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है अच्छा क्वेश्चन है, देखो if x plus a is a factor of this equation then find the value of a. तो ए की वैल्यू क्या होगी? तो हमें किसका फैक्टर देखना है, इसका। तो ये इक्वेशन लिख लो एक बार, two x square plus two a x plus five x plus ten, ये इक्वेशन है। अब यहां पे ध्यान से देखो आप, दोनों में से फर्स्ट टू टर्म में से क्या कॉमन आ रहा है हमारा, टू भी कॉमन आ रहा है, एक्स भी कॉमन, अंदर क्या बच गया यहाँ पे x plus two, sorry x plus a. यहां से देखो कॉमन क्या आ रहा है, प्लस का फाइव कॉमन, अंदर क्या बच गया एक्स प्लस टू। अब देखो ये और ये टर्म हमारी क्या होती है, हमेशा सेम होती है, तो इनको क्या कर दो equal, x plus a is equal to x plus two, x से हमारा एक्स कैंसिल, तो ए इज इक्वल टू क्या आ गया टू। तो ए की वैल्यू क्या होनी चाहिए हमारी, टू होनी चाहिए। ऑप्शन चेक करेंगे, ए इज इक्वल टू क्या है टू, तो option A is the correct. Clear question number six भी। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है। क्वेश्चन नंबर सेवन की स्टेटमेंट देखो, for what value of k is minus four a zero of the polynomial x square minus x minus two k plus two is, क्या होगी? मतलब x की वैल्यू जब हम माइनस फोर पुट करेंगे तो k की वैल्यू क्या निकलेगी, ये क्वेश्चन कह रखा है। तो पुट करके देख लेते हैं, हमारी जो इक्वेशन दे रखी है वो क्या है, f of x equal to x square minus x minus two k plus two, और यहां पे x इक्वल टू क्या यूज करना है, माइनस फोर। तो चलिए देखते हैं x इक्वल टू क्या पुट करेंगे, माइनस फोर पुट करो। F of minus four is equal to minus four का स्क्वायर करेंगे तो क्या क्या आ जाएगा, माइनस ओ सिक्सटीन, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस का फोर, माइनस का टू के और माइनस टू, माइनस अंदर लेके जाएंगे तो सिक्सटीन और फोर ट्वेंटी, ट्वेंटी में से टू गया तो एटीन, माइनस टू के। इसको क्या करो, इक्वेट कर दो इज इक्वल टू जीरो के। तो यहाँ पे टू के इज इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारा एटीन, और k इज इक्वल टू क्या आ जाएगा नाइन। तो k की वैल्यू नाइन के लिए हमारा क्या होगा, x equal to minus four. तो हमारा ऑप्शन क्या है, C is the correct. Clear. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट क्या है। स्टेटमेंट देखो ध्यान से, if alpha and b, तो a and b are the zeros of the polynomial such that alpha plus beta equal to minus six और alpha beta equal to minus four, then what is the polynomial. देखो sum of roots alpha plus beta ये हमें दे रखा है माइनस सिक्स और अल्फा बीटा दे रखा है हमें माइनस का फोर, यही है ना, माइनस सिक्स और माइनस फोर। तो हमें Polynomial इक्वेशन लिखनी है। तो क्या होती है हमारी polynomial equation, x square minus sum of root Sum of root into x plus में प्रोडक्ट ऑफ रूट। ऐसे ही तो कोई भी Polynomial इक्वेशन लिखी जाती है। तो यहाँ पे देखते हैं x square minus sum of roots alpha plus beta कितना है, माइनस का सिक्स इंटू एक्स। यहाँ पे प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या है, माइनस का फोर। इसको सिंप्लीफाई कर लो, एक्स स्क्वायर माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस का सिक्स एक्स माइनस फोर। तो इक्वेशन क्या आ गई, x square plus six x minus four. इसको मैच कर लो तो एक्स स्क्वायर प्लस का six x minus four, B option जो है वो हमारा करेक्ट है। आई होप क्वेश्चन एट के एट आपको क्लियर हो गए हैं। कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे एमसीक्यू की उतनी कम है, उतने ही आपके क्वेश्चन राइट होने के चांसेस बढ़ेंगे। तो अच्छे से करने हैं। मैं ऐसे ही क्वेश्चंस करवाता रहूंगा। वीडियो को जरूर शेयर कीजिए अपनी क्लास में। जितना आप सपोर्ट करोगे उतने ही एमसीक्यू मैं ज़्यादा से ज़्यादा लेके आता रहूंगा। Thank you students for watching this video. Thanks.